हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है आलोक बाजपेयी और आप लोग जुड़ चुके हैं इस समय इंडिया के number one learning platform, number one study platform. जुड़े हुए हैं आप लोग wifistudy पर। wifistudy is the part of Unacademy. तो एक बार जल्दी से सभी के सभी विद्यार्थी भाई session को शेयर कर दीजिएगा, session को फटाफट से लाइक कर दीजिए और चैनल को आप लोग तेज़ी से सब्सक्राइब कर दीजिए। सबसे पहले तो भाई अगर कोई भी प्रश्न आप लोग पूछना चाहते हैं तो सबसे पहले तो भैया प्रश्न पूछिएगा। कोई भी कहीं पर भी कैसा भी आया हुआ क्वेश्चन है आप लोग जरूर पूछिए। ssc cgl में आया हो, एमटीएस में आया हो, सीएचएसएल में आया हो, जीडी में आया हुआ सवाल हो, कोई भी क्वेश्चन है आप लोग यहाँ पर पूछ सकते हो, या आपके पास भी कोई भी सवाल है तो आप लोग यहाँ पर पूछ सकते हैं। सबसे पहले तो भाई session को शेयर जरूर कर दीजिए। बिल्कुल राज भाई, बिल्कुल सारे के सारे विद्यार्थी सभी लोग एक बार session को शेयर जरूर कर दीजिएगा और मुझे अनअकैडमी लर्नर ऐप पर Follow जरूर कीजिएगा। जब आप Follow करेंगे तो आप लोग मेरी हर एक क्लास का नोटिफिकेशन जरूर मिलेगा। और किसी भी कोर्स का Subscription प्राप्त करने के लिए आप सभी विद्यार्थियों को कोड लगाना है ABSIR10। ये आप लोगों को कोड लगा करके सीधे Subscription लेना है, जिससे आप लोगों को डिस्काउंट मिलेगा बहुत ज़बरदस्त तरीके से। एसएससी की तैयारी अनअकैडमी के साथ में आप लोग कर सकते हैं। थर्टी परसेंट ऑफ मिल रहा है आप सभी विद्यार्थियों को छब्बीस तारीख तक। छब्बीस अगस्त तक अगर कोई विद्यार्थी Subscription करता है तो उसको मिल रहा है भाई आपका तीस परसेंट ऑफ। तो आप सभी लोग भाई तीस परसेंट ऑफ जरूर प्राप्त करेंगे। यहाँ पर एसएससी एग्ज़ाम के लिए आपको नोट्स भी मिलेंगे। यदि आप आइकॉनिक Subscription लेते हैं आप तो आप सभी विद्यार्थियों को नोट्स भी यहाँ पर आप लोगों को दिए जाते हैं। कोई भी कोर्स लेना हो तो कोड यही लगाना है कि ABSIR10 code का प्रयोग करना है हर एक विद्यार्थी को। जितने भी विद्यार्थी हमारे साथ में यहाँ पर जुड़ते हैं सभी के सभी विद्यार्थियों को ABSIR10 code का प्रयोग करना है। आज का डाउट बाय अनअकैडमी पर अपना बच्चे डाउट जरूर पूछा करिए। जितने लोग भी डाउट पूछते हो इंस्टेंट आप लोगों को यहाँ पर आंसर मिलता है। बस इमेज फॉर्म में क्वेश्चन सेंड करना है। रेज हैंड का मतलब होता है हर एक चीज़ में प्रायोरिटी मिलेगी, चाहे आप प्लस कोर्स लीजिए अथवा रेज हैंड का मतलब होता है सीधे आप लोग Educator महोदय से बातचीत कर सकते हैं। कहाँ पर? अनअकैडमी लर्नर ऐप पर। और अगर आप लोगों को यहाँ पर आइकॉनिक लेना, आइकॉनिक का मतलब प्रायोरिटी है हर एक चीज़ में, चाहे प्लस कोर्स लीजिए तब भी आपको ABSIR10 code लगाना है। अगर आइकॉनिक ले रहे हैं तब भी आप लोगों को ABSIR10 code का ही प्रयोग करना है। ठीक है भाई, याद रहेगा सभी लोगों को। और मेरा जो यह सात बजे फ्री क्लास है आप लोग जरूर कीजिएगा अनअकैडमी लर्नर ऐप पर। सभी के सभी विद्यार्थी, पहला क्वेश्चन है आपके सामने, दो स्टेटमेंट हैं, नीचे ऑप्शंस हैं, आप लोग आंसर कीजिएगा। बोलिए भैया, सारे के सारे विद्यार्थी जल्दी से आंसर करेंगे भाई।
देखो बच्चे, प्रत्येक वर्ष 8 मई को विश्व भर में वर्ल्ड रेड क्रॉस डे मनाते हैं, बिल्कुल मनाते हैं, एकदम सौ टका सही। हेनरी ड्यूनेंट के जन्मदिवस पर मनाया जाता है क्योंकि हेनरी ड्यूनेंट रेड क्रॉस के संस्थापक थे। तो इस प्रश्न का उत्तर दोनों के दोनों आपके सही हो जाएगा। ठीक है भाई, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, which of the following is the third largest unit of storage. भंडारण की तीसरी सबसे बड़ी इकाई, यानी कि बड़े से छोटे की तरफ जब आप चलते हो तो हमको भंडारण की तीसरी सबसे बड़ी इकाई मेगाबाइट दिखाई देती है। कैसे, यहां पर समझिएगा। सबसे बड़ी अगर हम लोग बातचीत करें तो टेराबाइट होती है, फिर गीगाबाइट होती है, फिर आपकी मेगाबाइट होती है, फिर किलोबाइट होती है, फिर बाइट होती है। इस तरीके से बड़े से छोटे के क्रम में है। तो ये आपका सबसे बड़ा टेराबाइट। अब आपकी सारी की सारी चीजें टीवी में ही मिलती हैं, चाहे लैपटॉप लीजिए चाहे कोई भी चीज लेते हैं तो टेराबाइट में ही मिलती है। कौन से जैन तीर्थंकर का प्रतीक चिन्ह सर्प फण है? भाई डाउट यहीं पर पूछा करो आप लोग, मेरे से पूछे कोई डाउट हो प्रश्न में। देखो भाई, सर्प फण अगर पूछा जाएगा किसका प्रतीक चिन्ह है, तो सर्प फण प्रतीक चिन्ह है भाई पार्श्वनाथ का। किसका है? पार्श्वनाथ का। इनका नहीं लगाना है, इनका तो साण है भाई, इनका तो साण है, पार्श्वनाथ का सर्पफण है। पार्श्वनाथ जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर हैं, याद रखना है। ऋषभदेव पहले तीर्थंकर है, इनका प्रतीक चिन्ह साण है। और महावीर स्वामी चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर है, इनका प्रतीक चिन्ह भाई सिंह हो जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, which of the following statement is false. कौन सा कथन गलत है इनमें से, क्या आंसर होगा? कौन सा कथन प्यारे विद्यार्थियों गलत है इनमें से, सही उत्तर क्या होगा? देखो बहुत ध्यान से समझिएगा। उपराष्ट्रपति की लगभग शक्तियां लोकसभा अध्यक्ष के समान हैं। ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट है उपराष्ट्रपति अधिकतम छह माह तक कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर सकता है। फिर है उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र देता है। फिर है उपराष्ट्रपति अपने पद पर पुनः चुने नहीं जा सकते हैं, बिल्कुल सरासर गलत बात है। इसके दो एग्जाम्पल हैं, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और डॉक्टर हामिद अंसारी, दो लगातार उपराष्ट्रपति बनने वाले व्यक्ति हैं। तो ये स्टेटमेंट एकदम रॉन्ग हो गया। बाकी ये भी सही है, ये भी सही है, आपका ये भी सही है। How many numbers of bones found in infants, बच्चों में या शिशुओं में कितनी हड्डियां पाई जाती? सारे लोग आंसर करोगे भाई, शिशुओं में।
बोलिए भैया, सारे लोग शेयर जरूर कर देंगे भाई session को, सटीक तरीके से उत्तर दीजिए। देखो बहुत बढ़िया सवाल है। इन्फेंट्स यानी कि शिशुओं में जो हड्डियों की संख्या है वो आपकी पाई जाती है 300। शिशुओं में कितनी हड्डियों की संख्या पाई जाती है? 300। ठीक है, याद रहेगा। और ऐसे हम लोग कहते हैं एडल्ट्स में तो 206। कैसे 206 होता है? एक्सिल स्केलेटन में 80 हड्डियां होती हैं, 126 एपेंडिकुलर में होती हैं, जोड़ दोगे तो 206 होती है। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which part of the human body has the maximum number of bones? मानव शरीर के कौन से भाग में हड्डियों की संख्या सबसे अधिक होती है? मानव शरीर के कौन से भाग में हड्डियों की संख्या सबसे अधिक होती है? वर्टिब्रल कॉलम, आर्म्स या रिब्स या स्कल। देखो भाई बहुत ध्यान से समझिएगा, मानव शरीर के किस भाग में हड्डियों की सबसे अधिक संख्या होती है? तो याद रखिएगा हैंड्स में। पसलियों की संख्या कितनी होती है? 24, यानी कि 12 एक तरफ पसलियां होती हैं, 12 दूसरी तरफ पसलियां होती हैं, तो ये टोटल 24 पसलियां होती हैं। किस भाग, किस भारतीय IT विशेषज्ञ को यूएसबी, यूएसबी मतलब होता है यूनिवर्सल सीरियल बस, इसका जनक या इसका आविष्कारक किसको कहते हैं? नरिंदर सिंह कपनी, विनोद धाम, अजय भट्ट या इनमें से कोई नहीं। क्या आंसर होगा भाई? सारे लोग आंसर करेंगे, प्रश्न का उत्तर सही क्या होगा? देखो भैया, यूएसबी यूनिवर्सल सीरियल बस ये अजय भट्ट हो जाते हैं। ठीक है, विनोद धाम को यूएसबी के इंटेल कंपनी के अत्यधिक सफल पेंटियम माइक्रो प्रोसेसर के विकास में उनके योगदान के लिए फादर ऑफ पेंटियम चिप भी कहा जाता है विनोद धाम। ठीक है, नरिंदर सिंह कपनी एक भारतीय मूल के अमेरिकी भौतिक विज्ञानी हैं जो फाइबर ऑप्टिक्स में अपने कार्य के लिए जाने जाते हैं। उन्हें फाइबर ऑप्टिक्स के जनक के रूप में भी जानते हैं। Hogenakkal waterfall is situated on which river? Hogenakkal झरना जो है वो किस नदी पर स्थित है? आंसर क्या होगा? देखो प्यारे विद्यार्थियों बहुत ध्यान से समझिएगा। कावेरी नदी पर शिव समुद्रम प्रपात भी है, शिव समुद्रम भी है। नर्मदा नदी पर बांध बने हुए हैं इंदिरा सागर, सरदार सरोवर, बारगी और महेश्वर, ये आपके नर्मदा नदी पर है। ठीक है, गोदावरी की बात करेंगे, नासिक शहर गोदावरी नदी के किनारे है। और अगर गोदावरी की बात करते हैं तो गोदावरी नदी को वृद्ध गंगा कहते हैं, गोदावरी नदी को दक्षिण गंगा कहते हैं, ये सब हम लोग गोदावरी नदी को कहते हैं। कृष्णा की बात करते हो तो याद रखना है नागार्जुन सागर बांध जो है वो कृष्णा नदी पर बना है। ठीक है भाई, ये हो गया भाई होगेनकल किस पर है? कावेरी पर। महापरिनिर्वाण दिवस कब मनाया जाता है? महापरिनिर्वाण दिवस कब मनाते हैं? आंसर क्या होगा? अंबेडकर साहब के उसमें मनाते हैं महापरिनिर्वाण दिवस। और महापरिनिर्वाण दिवस की जब भी बातचीत की जाएगी तो ये आपका 6 दिसंबर को। 26 नवंबर को जो हम लोग मनाते हैं वो आपका संविधान दिवस मनाते हैं 26 नवंबर को। और 26 नवंबर को ही आपका राष्ट्रीय दुग्ध दिवस भी मनाते हैं, ये भी 26 नवंबर को। 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाते हैं। Krishna Raja Sagar dam located in Karnataka is built on which of the following river? किस पर है भाई कृष्णा राजा सागर बांध? कर्नाटका में किस नदी पर है? आंसर कीजिएगा भाई। देखो प्यारे विद्यार्थियों, कृष्णा राजा सागर बांध की जब भी हम बात करते हैं तो कृष्णा राजा सागर बांध ये भैया कावेरी नदी पर है, शिव समुद्रम जलप्रपात इस पर है, गोदावरी नदी पर पोचमपाद परियोजना है, पोचमपाद जल विद्युत परियोजना, ठीक है। तवी नदी है, जम्मू शहर इसके किनारे स्थित है। Which is the second highest dam in India? Bharat का दूसरा सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? दूसरा सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? आंसर कीजिएगा। हीराकुंड बांध सबसे लंबे बांध की श्रेणी में आता है और सबसे ऊंचा अगर पूछा जाएगा टिहरी है। दूसरे नंबर पर सबसे ऊंचा भाखड़ा नांगल बांध है जो सतलज नदी पर बना हुआ। सरस्वती महादेवी लिखा हुआ ना, Saraswati Mahadevi Verma of the huge temple of Hindi was called by whom? Hindi के विशाल मंदिर की सरस्वती महादेवी वर्मा को किसके द्वारा कहा गया है? हिंदी के विशाल मंदिर की जो सरस्वती है वो महादेवी वर्मा को किसके द्वारा कहा गया है? तो याद रखिएगा ये महादेवी वर्मा को कहा गया है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला के द्वारा। इनकी एक रचना अनामिका भी है और एक दूसरी परिमल भी है, ये सब निराला जी की है। सुमित्रानंदन पंत की एक बड़ी प्रसिद्ध रचना है चिदम्बरा, याद रखना। जयशंकर प्रसाद की याद रखिए कंकाल, तितली, लहर, आंसू, झरना, जन्मेजय का नागयज्ञ, कामायनी, अजात शत्रु, ये सब जयशंकर प्रसाद की है। विजय तेंदुलकर की दो प्रसिद्ध रचनाएं याद रखना है, घासीराम कोतवाल और सखाराम बाइंडर। नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, फाह्यान किसके शासनकाल के दौरान भारत आया था? फाह्यान, फाह्यान की जब भी हम लोग बातचीत करते हैं तो हम लोग जानते हैं ये चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में आता है और इसका यात्रा वृत्तांत है फो क्यू की, इसका यात्रा वृत्तांत फो क्यू की है। कुमार गुप्त के समय में नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण कराया गया। नालंदा विश्वविद्यालय किसके समय में? कुमार गुप्त के समय। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन भी कहते हैं, ठीक है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुचिपुड़ी निम्नलिखित में से किस राज्य का एक प्रसिद्ध लोक नृत्य है? कुचिपुड़ी। देखो भाई, कुचिपुड़ी की बात करते हैं तो आंध्र प्रदेश, ये कुचिपुड़ी नृत्य संबंधित है। और ये जो लोक नृत्य है ये आंध्र प्रदेश का है। वेस्ट बंगाल की जब भी हम बातचीत करते हैं वेस्ट बंगाल की, तो हम लोग जानते हैं भाई वेस्ट बंगाल के बारे में तो कोरोना वॉरियर क्लब यहीं पर बनाया गया था, महानंदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी यहीं पर है, बक्सा नेशनल पार्क भी यहीं पर है आपका। केरल की बात करते हैं तो याद रखना है त्रिवेंद्रम है भाई यहाँ पर कैपिटल। डल्ली राजहरा लौह अयस्क खान कहाँ स्थित है? उड़ीसा, झारखंड, कर्नाटक या छत्तीसगढ़? डल्ली राजहरा लौह अयस्क खान कहाँ पर स्थित है? देखो भाई डल्ली राजहरा की बात करेंगे तो डल्ली राजहरा आपकी छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवध का अधिग्रहण कब किया गया? The state of Awadh was annexed into British dominion in the year of, किस ईयर में किया गया भाई? यह किया गया भाई अवध का अधिग्रहण अठारह सौ छप्पन में। अठारह सौ चौवन में शिक्षा का एक एक्ट आता है, उस एक्ट का नाम है वुड डिस्पैच एक्ट, ठीक। अठारह सौ तिरपन में पहली रेलगाड़ी चलती है, पहली रेलगाड़ी है वो अठारह सौ तिरपन में चलती है। राज्यसभा का पहला सत्र भाई कब हुआ था? उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ बावन या उन्नीस सौ पचपन? राज्यसभा का पहला सत्र, देखो भाई राज्यसभा ये केंद्र का उच्च सदन है राज्यसभा। राज्यसभा की जब भी हम लोग बातचीत करते हैं तो याद रखना है उच्च सदन के अलावा ये स्थायी सदन है, स्थायी सदन है। और राज्यसभा की बात करेंगे, इसका पदेन सभापति होता है हमेशा वाइस प्रेसिडेंट, और इसका पहला सत्र जो हुआ है उन्नीस सौ बावन में। पंद्रह मार्च उन्नीस सौ पचास को प्लानिंग कमीशन बनता है, उन्नीस सौ इक्यावन में पहली पंचवर्षीय योजना, उन्नीस सौ पचपन में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना होती है, ठीक है भाई, याद रहेगा। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि एंजाइम टाइलिन का एक स्रोत है? देखो भाई एंजाइम टाइलिन के एक स्रोत की बात करोगे तो ये स्लेवरी ग्लैंड है। टाइलिन और माल्टोज दोनों एंजाइम का स्रावण यही करती हैं। तीन जोड़ी लार ग्रंथियां होती हैं। पिट्यूटरी मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है। अग्न्याशय ये अंतःस्रावी और बहिःस्रावी दोनों प्रकार की ग्रंथि का एक प्रसिद्ध उदाहरण है। हिरोशिमा दिवस निम्नलिखित में से कितनी तारीख को मनाते हैं? अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा शहर पर 6 अगस्त 1945 को एटम बम गिराया और 9 अगस्त को नागासाकी पर, तो हिरोशिमा दिवस हम लोग 6 अगस्त को मनाते हैं। राजा भोज हवाई अड्डा बहुत आसान है, राजा भोज हवाई अड्डा भाई भोपाल में है। देहरादून के हवाई अड्डे का नाम हम लोग जानते हैं जॉली ग्रांट है।
ये देहरादून के हवाई अड्डे का नाम है, ठीक है। उदयपुर के हवाई अड्डे का भी नाम हम लोग जानते हैं महाराणा प्रताप है। और इंदौर के हवाई अड्डे का नाम अहिल्याबाई होलकर हवाई अड्डा है। 2018 में साहित्य के लिए नोबेल प्राइज किसने जीता? 2018 में देखो 2018 में साहित्य के लिए नोबेल प्राइज किसी को नहीं मिला है, क्योंकि साहित्य के लिए नोबेल प्राइज दिया ही नहीं गया, दिया ही नहीं गया, ये आपको याद रखना। अमेरिका इसका सबसे बड़ा निर्माता है वॉशिंग सोडा का, मीथेन का, सोडियम नाइट्रेट का या ग्रेफाइट का। अमेरिका अगर कभी भी पूछा जाएगा तो आप इजीली कह सकते हो शीशे का है, ठीक है। Rajiv Gandhi thermal power station किस स्थान पर स्थित है? Rajiv Gandhi thermal power station, बोलिए भैया, सारे लोग आंसर करेंगे। देखो Rajiv Gandhi thermal power station की जब भी बात करते हो तो ये आपका हरियाणा में है। हरियाणा की स्थापना उन्नीस सौ छाछठ में हुई है। उत्तर प्रदेश जनसंख्या में नंबर वन है। लोकसभा सीट, राज्यसभा सीट, विधानसभा सीट और विधान परिषद सीटों की संख्या सबसे अधिक उत्तर प्रदेश में। Rajiv Gandhi thermal power station Haryana के हिसार जिले के केदार में स्थित है। भारत में अब तक की सबसे कम लागत वाली जो बिजली परियोजनाओं में से एक और कोयला आधारित विद्युत संयंत्र भी इसको कहा जाता है। अगला सवाल है, ब्राइट्स रोग किस शारीरिक अंग से संबंधित है? ब्राइट्स, देखो भाई ब्राइट्स रोग अगर कभी भी बातचीत करते हो तो किडनी से रिलेटेड है। और अगर एक पूछा जाएगा आपसे रूमेटिक फीवर, तो रूमेटिक फीवर आपका हार्ट से रिलेटेड है। लीवर जो है वो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं, नवजात बच्चे के शरीर में जल का भार उसके भार का कितने प्रतिशत होता है? नवजात बच्चे के शरीर में मानव शरीर का जो जल का भार है वो कितने परसेंट होता है? नवजात बच्चे के शरीर में जल का भार उसके भार का पचहत्तर प्रतिशत होता है। एक्सेलेटर अधिकतम कितनी ऊंचाई तक कार्य कर सकते हैं? तो याद रखना है भाई साठ फीट तक। राय भैना और काड़ भैना किसकी कुछ प्रमुख उपजातियां हैं? देखो राय भैना और काड़ भैना पूछा जाएगा तो ये आपका बैगा की उपजातियों के बारे में राय भैना और काड़ भैना कहलाती है, ठीक है। अगला सवाल है, चमेली देवी जैन पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? क्या साहित्य से है या विज्ञान से, पत्रकारिता से? तो ये आपका पत्रकारिता का प्रसिद्ध पुरस्कार है। व्यास सम्मान, कालिदास सम्मान, ज्ञानपीठ सम्मान, सरस्वती सम्मान, ये सब आपके साहित्य से। अगर पूछा जाएगा कलिंग पुरस्कार तो आपका विज्ञान से। मधुपुर या मधुदानव का नगर किसे कहा जाता है? मधुपुर या मधुदानव का शहर, मधुपुर या मधुदानव का शहर कहते हैं मथुरा को। किसको कहते हैं भाई? मथुरा को कहते हैं। पानीपत को बुनकरों का शहर कहते हैं।
बुनकरों का शहर जो है वो आपको पानीपत को कहते हैं। राष्ट्रपति का मुख्य सलाहकार कौन होता है? वित्त मंत्री, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष या उपराष्ट्रपति? देखो भाई, राष्ट्रपति का मुख्य सलाहकार जो होता है वो आपका प्रधानमंत्री होता है, ठीक है, याद रहेगा। जोसेफ ब्लैक किस गैस से संबंधित हैं? जोसेफ ब्लैक, देखो भाई जोसेफ ब्लैक आपके संबंधित हैं CO2 से। CO2 को हम लोग ड्राई आइस भी कहते हैं और सोडियम कार्बोनेट को हम लोग वॉशिंग सोडा भी कहते हैं। वॉशिंग सोडा सोडियम कार्बोनेट को कहते हैं। सोडियम बाइकार्बोनेट को हम लोग बेकिंग सोडा कहते हैं, ठीक है भाई, याद रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा सही नहीं है इनमें से? एपिकल्चर के सामने लिखा हुआ है मधुमक्खी पालन, एथनोलॉजी के सामने लिखा हुआ है फ्लावर्स। तो इसमें याद रखिएगा केवल दो जो है वो सही नहीं है, सही नहीं पूछा है क्योंकि ये गलत है। एथनोलॉजी फ्लावर से नहीं है, एपिकल्चर मधुमक्खी पालन ठीक है भाई, ठीक है। और जो एथनोलॉजी है नर विज्ञान है जिसमें लोगों की विशेषताओं और उनके बीच संबंधों की तुलना का विश्लेषण किया जाता है, ठीक है भाई। तो यहीं तक रखते हैं प्यारे विद्यार्थियों हम लोग क्लास को। जितने लोग जुड़े हुए हैं शाम को सात बजे जरूर मेरे साथ अनअकैडमी लर्नर ऐप पे जुड़िए। और एक आज रात में स्पेशल क्लास मैंने रखी है आप लोगों के लिए wifistudy 2.0 पर, उस पर जरूर जुड़िएगा। ये आप लोग देख सकते हो रिपोर्ट एंड विन है भाई। दूसरी चीज़ ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, आप जरूर जुड़िएगा। session अच्छा लगा हो, क्वेश्चंस अच्छे लगे हो तो एक बार शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को बच्चे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay, thank you.